हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज हम मुर्गे की चिकन बनाने चल रहे हैं। तो ये आधा किलो हमने चिकन लिया है। इसको धुल के हम छन्नी वाली थाली में रख दिए हैं, इसका पानी निकल जाए। इधर हम लहसुन लिए हैं और 4-5 प्याज है छोटी छोटी, अदरक है एक टुकड़ा, 2 हरा मिर्च है। तीखा हम कम बनाते हैं, बच्चे नहीं खाएंगे। 2 हरा मिर्च हम लिए हैं। हांडी रख दिए, गर्म हो रहा है तो इसमें हम लगभग 100 ग्राम तेल डाल रहे हैं सरसों का। तेल गर्म हो रहा है। इसमें हम 2-3 तेज़पत्ता और 2 सूखा मिर्च डाल रहे हैं रेड, और दालचीनी डाल रहे हैं, छोटी इलायची और जीरा, 2 लौंग। खड़ी मसाले को अच्छे तरीके से हम पका ले रहे हैं। इसमें ये लहसुन मिर्चा कूटे हुए हैं, अदरक, इसको हम डालने चल रहे हैं। इधर मसाला लिए हैं तो इसका पेस्ट तैयार कर रहे हैं। मीट मसाला है, हल्दी पाउडर, मिर्चा पाउडर और धनिया पाउडर, इसका हम पेस्ट तैयार कर ले रहे हैं। ये पानी डाल के हम अच्छी तरीके से देखिए इसका पेस्ट तैयार कर रहे हैं। इधर ये लाल हो गया है खड़ा मसाला, तो इसमें हम अदरक लहसुन मिर्चा जो कूटे हुए हैं उसको डाल दे रहे हैं, ये भी पकता रहे। ये देखिए मिला रहे हैं अच्छे तरीके से, ब्राउन हो जाए ये भी।
ओपीडी में सफाई कर्मचारी भी रिसेप्शन के पास पहुंचे। सोनी सफाई कर्मचारी ओपीडी के पास पहुंचे।
इसमें हम चिकन में मसाला लगा रहे हैं क्योंकि इसमें चला नहीं पाएंगे, तो इसमें अच्छी तरीके से हम सभी मसाला लगा दे रहे हैं। ये देखिए अच्छी तरीके से मसाला इसमें लग गया है। इधर ही हमारा प्याज देखिए ब्राउन हो रहा है। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक मिला दे रहे हैं और मिर्चा पाउडर ऊपर से मिला रहे हैं, कलर वाला है। इसको सभी पीस को हम डाल दे रहे हैं इसमें। ये सभी पीस को हम डाल दिए हैं इसमें। देखिए इसमें 2 लहसुन हम डाल दे रहे हैं, 2 पुत्ती। इसको डाल के हम दबा दे रहे हैं ताकि ये भी इसी में अंदर चला जाए, अच्छी तरीके से पक जाए। अब इसमें हम हल्का से पानी डाल रहे हैं। इस तरीके से इसको पलट के हम ढक्कन रख के आटे से इसको हम वो कर दे रहे हैं, ढक दे रहे हैं ताकि गैस बना के अच्छे से पक जाए। ये देखिए इस तरीके से हम चिपका दे रहे हैं इसको। लगभग धीमी आंच पे हमको 15 मिनट पकाना है।
अब ये देखिए आटा सूख गया है, 15 मिनट हो गए हैं लगभग। तो इसको हम देखेंगे खोल के पक गया है। ये देखिए खोल दे रहे हैं। ये देखिए अच्छी तरीके से पक गया है, कलर इसका आ गया है। ये देखिए गल भी गया है। ये पीस उठा के इसके हाथ से दबा के देख रहे हैं गला है कि नहीं। ये बन गया है हांडी चिकन। और हमारा तरीका अगर पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। सभी भाई बहनों को नमस्कार और धन्यवाद।